प्रदेश के इस Ghazipur शहर में हम 24 की चॉइस अपने कार्यक्रम के दौरान पूछेंगे लोगों से सवाल। फिलहाल हम अपने इस सफ़र में पहुंच चुके हैं Ghazipur के कचहरी इलाके में और जहां पर कुछ लोगों की अड़ी बैठी हुई हमें दिखाई दे रही है। तो वहां पर हम पूछते हैं कि आखिर 24 का चॉइस क्या है और लोग इस 2024 के चुनाव में किसे और कितना विश्वास करते हैं। सर ये बताइए कि 24 के इस चॉइस में आप लोग का माहौल क्या है और Ghazipur में पिछले कुछ सालों में क्या बदलाव हुआ है, क्या देखते हैं?
Ghazipur में 2019 के बाद तो बहुत बदलाव हुआ था। उसके पहले तो सांसद सांसद जीतते थे तो कोई बहुत विशेष बदलाव नहीं हुआ, लेकिन पहली बार कोई केंद्र सरकार सरकार में मंत्री बना तो उस हिसाब से तो Ghazipur में बहुत सारे विकास हुए।
24 का चॉइस क्या कहता है आपका?
24 का चॉइस तो नंबर एक मनोज सिन्हा थे, तो वो मान लीजिए चुनाव नहीं लड़े। अब अभी तो टिकट उकट का सब क्लियर नहीं है। अभी जो समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी हैं उनके बारे में कहा जा रहा है कि शायद वो चुनाव न लड़ें, उनकी बेटी लड़े उनकी जगह पे। तो इस स्थिति में क्या कहा जाए?
क्या लगता है भाई साहब आपको Ghazipur का क्या मूड है, क्या माहौल है?
जो भाई साहब ने बताया वही, उसी बात पे हम भी सहमत हैं।
Ghazipur जो है वो लगातार हर एक पार्टी को मौका दे चुका है, ऐसी कोई पार्टी नहीं कर सकती इसे मौका नहीं मिला है। इस बार 24 का जो चॉइस है वो बेहद खास हो जाता है।
हमारे यहाँ जो बीजेपी के प्रत्याशी हैं वो वो कोई नेता नहीं थे। ये पहली बार ये चुनाव लड़ने आए, नहीं तो सार्वजनिक जीवन में वो आरएसएस संघ वगैरह से जुड़े थे, लेकिन कोई उनका समाज में कोई हम लोगों के देखने में कोई रोल नहीं था।
भाई साहब क्या कहेंगे आप, क्या विचार है इस बार, क्या माहौल है Ghazipur में 24 में?
चौबीस में ठीक है, माहौल ठीक है। अब तो थोड़ा नज़दीक आने दीजिए, अभी नामांकन शुरू होगा सात से, उसके बाद चौदह।
क्या दिखाई देता रहा है पिछले कुछ सालों में, क्या हुआ Ghazipur में और अभी क्या दिखता है?
पिछले कुछ सालों में विकास भी हुआ है, कुछ व्यक्तिगत भी लोगों का काम हुआ है। ऐसा नहीं है विकास, कुछ लोग विकास किए हैं, कुछ लोग ऐसा है कि व्यक्तिगत भी अपना काम किए हैं। तो इस तरह का माहौल चलता रहा है। अभी फ़िलहाल दो पार्टियों से नए प्रत्याशी हैं और मान लीजिए समाजवादी पार्टी से उनके भी अभी तो कुछ क्लियर नहीं है, अभी वो लड़ेंगी कि वो लड़ेंगे कि उनके लड़के लड़ेंगे। लेकिन अभी भाई वो तो ने, थोड़ा नेता रहे हैं, पुराने चीज़ें रहे हैं। तो अब थोड़ा सा चुनाव जब नज़दीक आएगा, नामांकन के बाद जब बड़े नेताओं का कार्यक्रम होगा, घूमेंगे, तब धीरे धीरे माहौल बनेगा और खुलेगा।
तब धीरे धीरे माहौल और बदलेगा,
ठीक है।
क्या लगता है? मैं ये जानना चाहते हैं, आप Ghazipur के निवासी हैं, Ghazipur में मतदान भी करेंगे, इस बार क्या मुद्दा है Ghazipur में और पिछले कुछ सालों में कुछ हुआ कि नहीं Ghazipur?
जी बहुत कुछ हुआ है, बहुत कुछ होगा। हम्म।
क्या इशारा देना चाहते हैं, क्या इशारा देना चाहते हैं?
हम्म? जिस देश में एडमिशन से लेकर के, नौकरी से लेकर के, टिकट बंटवारे से लेकर के और जातीय टिकट बांटना, जातीय मंत्रिमंडल बनाना, चाहे जो भी सरकार हो, पर्टिकुलर किसी पार्टी को मैं नहीं कह रहा हूँ। उस बात, उस जगह पर, उस धरती पर आप क्या जानना चाहते हैं? कौन सा मुद्दा होगा? जिस देश में पार्टी के नाम पर उठ पड़ता हो, जिस देश में जाति के नाम पर उठ पड़ता हो, मुद्दा क्या होगा इसमें? पार्टियों का मुद्दा है, जो जीतेगा यही मुद्दा है, जो हारेगा वो भी मुद्दा है।
मतलब आप कहना है कि आज़ादी के इतने सालों के बाद तक कोई बदलाव नहीं आया, चेंज, कुछ परिवर्तन नहीं हुआ?
बहुत बदलाव आया, बहुत बदलाव आया। जो जो लड़ते हैं सब लोग बदलावे करते हैं। आपको निधि मिलेगी, गांव के प्रधान हो जाएंगे, जितना हो पाएगा आएगा पैसा उसका खर्च करेंगे। कोई भी करता है करेगा।
तो वही तो चीज़ मैं भी पूछ रहा हूँ कि पिछले पाँच सालों में क्या दिखा आपको Ghazipur में? कुछ बदलाव बदलाव दिखा कुछ?
बहुत कुछ दिखा, अब बहुत कुछ दिखेगा, दोबारा मैं कह रहा हूँ। हाँ,
क्या मुद्दा होगा इस बार चुनाव का?
हम्म,
इस बार चुनाव का क्या मुद्दा होगा?
वही जो बताए हैं, हम्म, जो बताए हैं वही बतिया, जतिया पर टिकट और पटिया पर टिकट वही रहेगा सब।
हम लोगों से पूछते जा रहे हैं कि उनकी, उनके अंदर क्या चल रहा है, क्या चल रहा है बाबूजी, क्या दिखाई दे रहा है आपको?
ठीक है, आ जाइए।
मुस्कुरा रहे हैं, कुछ बताएंगे कि क्या चौबीस में क्या दिखाई दे रहा है?
नहीं ठीक है, यहाँ तो कुल ऐसे ही अभी कुछ क्लियर समझ में नहीं आ रहा है।
अभी कुछ नहीं है, चुनाव जब करीब आएगा तब क्लियर समझेंगे।
हाँ, जब नज़दीक आएगा तब ऐसा होगा। ऐसे तो हम लोग जहाँ देना है वहाँ दे देंगे वोट, समझ गए ना।
तो लोग Ghazipur के बता रहे हैं कि किस तरीके से अपनी बात रख रहे हैं और लगातार ये बता रहे हैं कि Ghazipur में जो मन है लोगों का वो जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आता है वैसे वैसे इनकी चॉइस जो है इधर से उधर भी होती है। ऐसे इतने लोगों से बात की अब लोगों ने, उनमें से कुछ लोगों ने ही बताया। अब कुछ और लोगों से बात करते हैं, कुछ यहाँ पर लोग खड़े हैं कि उनसे जानते हैं कि उनके मन के अंदर क्या चल रहा है। भाई साहब पान की दुकान में बैठे हैं, सबसे पहले शुरुआत इनसे करते हैं। क्या दिखाई दे रहा है इस बार चुनाव में, चौबीस का क्या चॉइस है,
चौबीस के चुनाव विकास के कारण है, जो कि चुनाव हम लोग नगर में, ज़िले में और प्रत्याशी चल रहे हैं भी हैं और चुनाव हम लोग जीत भी रहे हैं।
कौन जीत रहा है,
भाजपा।
कैसे कह सकते हैं ये, ये तो आप आ, अपनी बात को ठप्पा लगा रहे हैं, कैसे कह सकते हैं ये बात? क्या हुआ है पाँच सालों में?
पाँच साल में बहुत काम हुआ है। वो तो अंधकार में बैठे थे, वो जेल के अंदर में अपनी सुरक्षा कर रहे थे और जनता की भलाई भी नहीं कर रहे थे। न कोई काम क्रिया में, न कोई शादी ब्याह में, न कहीं आना जाना नहीं था, उनका अपना सेफ था। अरे तो हम पूरे अभी हम हमारे Ghazipur में ट्रेनिंग सेंटर यहाँ हुआ है, ताड़ी घाट वाला विकास पुरुष कहा करते थे, वो ट्रेन की है। रेलवे स्टेशन देखिए, तमाम सड़कें देखिए, ये विकास हुआ है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि भाजपा की जीत है।
तो लोग लगातार अपनी अपनी बातें कर रहे हैं, कुछ और भी लोग हैं उनसे बात करते हैं। क्या लिखाई दिखाई देता है Ghazipur में चौबीस में फिर, फिर से चुनाव है, क्या नजर आता है, क्या माहौल है?
देखिए, हो सकता है कि चुनाव में फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है, मगर ज़्यादा उम्मीद बीजेपी का ही है।
पाँच सालों में क्या कुछ हुआ है, क्या मुद्दे हैं इस बार चुनाव?
चुनाव के मुद्दे तो पार्टी ने बनाएगी कि हम थोड़े ही बताएंगे।
आम जनता मुद्दा बनाती है ना कि किन मुद्दों पे हम वोट करेंगे, क्या चाहिए आप?
विकास के नाम पे वोट करेंगे हम।
Ghazipur के इस इलाके से फिर हम चलेंगे दूसरे इलाके की तरफ और वहां जानेंगे कि 24 का चॉइस Ghazipur में क्या कहता है। Ghazipur में 24 के चॉइस के सफर में हम पहुंच चुके हैं Ghazipur के मुख्य बाजार में और वहां पर भी लोगों से जानते हैं कि इस बार इस लोकसभा चुनाव 2024 में लोगों के दिल में क्या है। बाबूजी, Ghazipur के रहने वाले हैं आप लोग, Ghazipur में क्या दिखाई देता है, 24 का चॉइस किधर कहते हैं?
कहाँ ले आओ ताला जो भैया तो लोग
चुनाव आ गया है, हम लोग तो आ रहे हैं, हम लोग बनारस से आ रहे हैं।
कहाँ से आ रहे हैं आप? पहले बताइए, अपना परिचय बताइए। आपका शुभ नाम?
आप ये बताइए Ghazipur में क्या दिखाई देता है?
है?
Ghazipur में क्या नजर आता है पिछले
Ghazipur में दिखाई दे रहा है इंडिया गठबंधन की जीत यहाँ होने जा रही है। हाँ,
ऐसा क्या, ऐसा जी, ऐसा क्या लगता है आपको इस बार चुनाव में?
बैठ जाइए, बैठ के
इस बार चुनाव जो है वो सियासत भी दिखाई दे रही है, धर्म भी दिखाई दे रहा है, क्या दिखाई देता है कि इस बार Ghazipur की जो माहौल है Ghazipur का वो किस तरफ जाता है?
Ghazipur का माहौल, ये हिंदुस्तान की आज़ादी के बाद पहली बार यह चुनाव जो है, पार्टी तो लड़ी रही है लेकिन पार्टी से ज़्यादा यह चुनाव सीधे सीधे जो है सत्ता बनाम जनता बन चुका है। उसका कारण पूछिए, कारण ये है कि जिस तरीके से शासन में रह करके शासन सत्ता में माननीय प्रधानमंत्री जी ने इस देश की 144 करोड़ जनता को ठगने का काम किया है दो बार में, उसको अब देश की जनता समझ चुकी है और वो इस बार का चुनाव जनता अपने मुद्दों पर लड़ना चाहती है और सरकार इस चुनाव को घुमा फिरा करके हिंदू मुसलमान पर ले जाना चाहती है। और ये अहंकार इनका।
लगातार Ghazipur में जो लोग हैं वो अपनी अपनी बात कर रहे हैं। फिलहाल हम Ghazipur के अलग अलग हिस्सों में जा रहे हैं और वहां पर लोगों से पूछ रहे हैं कि वहां की जनता क्या सोच रही है इस आम चुनाव को लेकर के। तो बने रहिए हमारे इस 24 की चॉइस के सफ़र के साथ। Ghazipur के इस सफ़र में हम लगातार Ghazipur के अलग अलग इलाकों में जा रहे हैं और अब हम पहुंचे हैं Ghazipur के महाराजगंज इलाके में और यहाँ पर लोगों से हम जानेंगे कि आखिर लोग क्या सोचते हैं 24 के इस चॉइस के बारे में। दरअसल लोकसभा चुनाव 2024 में Ghazipur की जनता क्या सोचती है, हम Ghazipur के लोगों से बात करते हैं। ये बताइए कि Ghazipur में फिर से एक बार चुनाव का दौर आ गया है, पूरे देश में चुनाव हो रहे हैं, ऐसे में Ghazipur में इस बार क्या बदलाव आपको दिखता है पाँच सालों में और क्या सोचते हैं आप?
हम सोचते हैं कि हमारा सोचते हैं कि हमारा बढ़िया विकास होए, हमारा पारसनाथ राय जी।
विकास के नाम पर वोट देंगे। आप बताइए, क्या लगता है Ghazipur का क्या मुद्दा होगा इस बार मतदान में?
देखिए, Ghazipur में मुख्य मुद्दा है विकास यहाँ की। इससे पहले में जो यहाँ 2014 से लेकर 2019 में यहाँ के जो सांसद थे और केंद्रीय मंत्री थे आदरणीय मनोज सिन्हा जी ने, इन्होंने Ghazipur में विकास के लिए एक अपनी कायाकल्प रखी थी जो Ghazipur में दिखता है। और 2019 से लेकर 2024 अब तक ये इस समय जो वर्तमान में सांसद हैं, ये लोगों को शिक्षा रोजगार से इनको कोई वास्ता नहीं है। इनका वास्ता गोली बंदूक और कट्टा पिस्टल से है। तो इस बार जो हमारे प्रत्याशी आए हैं ये शिक्षक हैं, तो हम लोग यही चाहेंगे कि ऐसे लोगों का हम लोगों को सांसद बनाना है जिससे यहाँ से उनके शिक्षक हैं, तो हमारा जो सांसद अगर शिक्षक बनेगा तो संसद भवन में जाएगा, तो मतलब हमारे कहने का सिद्धांत है कि ऐसा लोगों जिससे यहाँ उनके विद्यालय से डॉक्टर, इंजीनियर, क्या बोलते हैं ये आपका
विकास के नाम पर मतदान की बात कर रहे हैं। क्या लगता है भाई साहब आपको कि इस बार जो चुनाव है उसमें युवा क्या सोचता है Ghazipur का, किन मुद्दों को लेकर मतदान करेगा, 24 का चॉइस क्या होगा?
देखिए, Ghazipur का नौजवान पूरी तरह से मन बना लिया है कि Ghazipur का जो विकास रुक गया है पिछले पाँच वर्षों से, उसको पुनः शुरू करना है और उसको पुनः स्थापित करने के लिए लगभग सारे नौजवानों को ये बात पता है कि श्रीमान नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार अपना सरकार बनाने जा रहे हैं और अगर हम भाजपा, भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को जिताकर सदन में भेजने का काम करेंगे तो Ghazipur का जो रुका हुआ विकास है वो पुनः तेजी से शुरू होकर Ghazipur को एक आगे बढ़ाने का काम होगा।
क्या लगता है आपको Ghazipur में पिछले पाँच सालों में क्या हुआ और Ghazipur अब किस तरह किस तरफ बढ़ रहा है इस आम चुनाव के दौर में?
भाई साहब, काशी बगल में ही हमारा लोकसभा क्षेत्र है, जिसके हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री वहाँ के सांसद हैं। वहाँ विकास और हमरो लाहौरी काशी बगल में है। 2024 14 से लेकर 2019 तक विकास हर हफ्ते हम लोग को देखने को, सुनने को और जाते भी थे हम लोग कार्यक्रमों में, तो रोज़ लोकार्पण होता था हर शनिवार रविवार को। लेकिन 2019 से 2024 तक बगल में काशी में विकास की गंगा बहती रही और Ghazipur में बहुत यही बहाना मिला कि हम कोई सरकार में हैं कि हम सहयोग करें या हम कुछ दें आप लोगों को। 2019 से 2024 तक हम लोगों ने विकास नहीं देखा, एक ईंट के पत्थर भी नहीं रखे, प्लस कानून के पचड़े में फंसे रहे, जमानत, मुख्तार, जेल, बस इन्हीं सभी पचड़ों में पड़े रहे और हम लोगों को कोई विकास मिला नहीं। इस बार सब के सब केवल विकास और विकास को वोट देंगे। श्री नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाने में Ghazipur का भी पूरा पूरा सहयोग रहेगा।
चलिए, ये तो 4 जून को पता चलेगा जब मतगणना होगी। क्या मानते हैं आप, Ghazipur का जो यूथ है वो क्या सोचता है, इस बार क्या मुद्दे होंगे, 24 का चॉइस क्या होगा, क्या दिल, दिल में चल रहा है?
Ghazipur का यूथ निश्चित ही तौर पे हमें लगता है विकास के तरफ जाएगा। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, एक तरफ माफिया वर्सेस मास्टर के बीच ये चुनाव होने जा रहा है। तो जहाँ तक हमें लगता है कि लड़के जो भी हैं, यूथ है, वो निश्चित ही तौर पे शिक्षक की तरफ जाएंगे, क्योंकि उनके कॉलेज से जो भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हैं आदरणीय श्री पारसनाथ राय जी, वो उनके कॉलेज से प्रदेश में नंबर वन पे जो है कि शिक्षा के जरिए से कितने लोग आईएएस पीसीएस बने हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी भी हमें लगता है कि वहाँ पे कई लोग चयनित भी हुए हैं उनके कॉलेज से जा।
चलिए, ये ये कॉलेज पे चयन होना और मतदान में जीत हासिल करना, ये तो दोनों अलग अलग बातें हैं, ये तो मतगणना बताएगी। क्या लगता है इस बार जो चुनाव है, मौजूदा सांसद Afzal Ansari चुनाव मैदान में दिखाई दे रहे हैं, तो दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी ने एक ऐसे व्यक्ति को चुनाव चिन्ह दिया है जो कि कहा जाता है कि चुनाव कभी जीते नहीं, कभी चुनाव लड़े ही नहीं। तो क्या दिखते हैं, क्या लड़ाई दिखती है आपको?
साफ साफ यहाँ से Ghazipur से जीत जाएंगे शिक्षक। Ghazipur में हम लोग की सरकार बनेगी और मोदी जी फिर से प्रधानमंत्री बनेंगे।
क्या दिखाई देता है इस बार का जो चुनाव का मुद्दा है वो क्या बन रहा है Ghazipur में? और सबसे बड़ी बात यह है कि Ghazipur जो शहीदों की धरती कही जाती है, इस Ghazipur से इस बार जो Ghazipur की जनता है उसके मन में क्या चल रहा है?
ये लड़ाई कट्टा बनाम कलम की चल रही है और स्वाभाविक है कि हमारे Ghazipur जनपद के लोग उनकी जो भी पृष्ठभूमि रही है जानते हैं और पाँच सालों से जो कार्य नहीं हुए हैं उसको आगे बढ़ाने के लिए युवा कमर कस लिया है और एक तरफ से जो विकास की गंगा रुकी हुई है Ghazipur की, वो फिर से बहेगी।
क्या लगता है बाबूजी आपको, आपके बाल दाढ़ी सफ़ेद हो गए, कई चुनाव आपने देखा होगा, इस बार का चुनाव कैसा दिखाई दे रहा है?
ए- एक नंबर बेस्ट दिखाई दे रहा है। जो 2019 के बाद जो हमारी जनता, जो Ghazipur की जिला की जो जनता थी, हाँ, चुनाव विहीन थी, जो है विकास विहीन थी, वो वो सब अपने मन को बना लिया है कि इस बार जो है भारतीय जनता पार्टी को हम लोग जिताकर और यहाँ से एक प्रत्याशी जो है सांसद में भेजा जाएगा। क्यों कि यहाँ की जनता आप समझ चुकी है कि हम लोग विश्व गुरु के अग्रसर होने जा रहे हैं।
चलिए, ये तो हर व्यक्ति की अपनी अपनी सोच है, पर मतगणना जब होगी तब परिणाम सामने आएंगे। इस आम चुनाव में आप क्या समझते हैं, क्या मुद्दे होंगे Ghazipur से? जब आप वोट डालने जाएंगे तो मन में क्या रहेगा?
सबसे पहले कि यहाँ के सांसद जी पाँच साल एकदम नदारद थे और उनका रोना था कि हमारी सरकार नहीं है। आप मीडिया से हैं, आप अच्छी तरह समझ भी रहे होंगे कि पूरे भारत में बीजेपी की सरकार बनेगी और यहाँ की जनता भी उसका जवाब देगी कि किसको चुनाव जिताएं।
विकास जो है लगातार मुख्य मुद्दा रहा है Ghazipur में, जहां जहां हमने अधिकतर लोगों से बात की है। क्या दिखाई देता है आपको इस बार जो है Ghazipur में जब वोटिंग होगी तो मन में क्या रहेगा, दिल में क्या तमन्नाएं होंगी जो पिछले पाँच सालों में आप सोचते आए हैं?
हम 2014 से 2019 तक जो विकास की धारा को ब्रेक कर दिया गठबंधन ने, उस गठबंधन को चुनाव को देखते हुए आज चार दिन के गठबंधन फिर बनाया गया है और जनता को भ्रमित किया जा रहा है और जनता इसमें भ्रम में दूर हो रही है और ये कह रही है कि Ghazipur में अगर विकास होगा तो नरेंद्र मोदी के कर कमलों द्वारा होगा, उनके नेतृत्व में होगा।
चलिए ये बताइए कि इस बार सियासत जो है, सियासत पर धर्म का काफ़ी प्रभाव दिख रहा है। कई ऐसे लोग हैं जो टीका चंदन भी लगा रहे हैं, पूजा भी कर रहे हैं, सनातनी बनने की बात भी आ रही है। क्या दिखाई देता है? पब्लिक जो है वो बहुत समझदार है, सब कुछ जानती है, क्या देखती है पब्लिक?
पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है Ghazipur के इस जनपद में। देखिए, Ghazipur हो या पूरा ये देश हो, अपितु पूरा विश्व, ये हिंदू जनजागरण का ये पिछला दस वर्ष जो एक कालखंड रहा है। आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जिस तरीके से हिंदू वोटों का एकीकरण करने का प्रयास किया गया है, उनको एकत्रित करने का, जाति बंधन के के दौर को जो तोड़ा गया है, उसके माध्यम से हिंदू एकजुट हुआ है। उसने एकजुट होकर भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान किया है। इस नाते सभी अन्य पार्टी के लोगों की ये मनसा बन चुकी है कि वो निश्चित तौर पर ऐसे टीका चंदन लगाएंगे। अभी कुछ कल मैंने एक फ़ोटो देखा कि Afzal Ansari जी की बिटिया हैं, वो मंदिर में शिवालय में जाकर मत्था टेक रही थी। वहीं मनु अंसारी जो अपने विधायक हैं मोहम्मदाबाद का, माथे पर तिलक चंदन लगाए हुए हैं। तो आप खुद देख सकते हैं कि ये हिंदू जनजागरण का जो दौर चल रहा है, उस हिंदू जनजागरण के दौर में कैसे पूरा विश्व, हिंदू समाज, पूरा ये जो भी अपने प्रत्याशीगण हैं वो हिंदू समाज के मतों को पाना चाहते हैं। और राम मंदिर तो अपने आप में एक बहुत बड़ा मुद्दा रहा है।
आप सॉफ्ट हिंदुत्व की बात कर रहे हैं, ये बताइए क्या दिखाई देता है? थोड़ा सा इधर आइए, क्या नज़र आता है Ghazipur में, क्या कुछ हुआ है?
देखिए, पिछले पाँच साल में Ghazipur पे <clears throat> के विकास के नाम पर झुंझुना मिला है। Ghazipur के जो वर्तमान सांसद है, Ghazipur में एक विकास के नाम पर एक ईंट रखने का भी काम नहीं किया।